Hello everyone, welcome to my channel which is Simple Learning. और आज हम पढ़ेंगे क्लास फोर्थ में एक पोयम amaltas, जिसे कंपोज किया है दीपा शर्मा ने। तो बच्चों, जो amaltas का ट्री है उसके बारे में थोड़ा बहुत पोएट ने डिस्क्राइब किया है और वो उस पेड़ को थैंक क्यों कह रही हैं। अब वो थैंक यू क्यों कह रही है उस पेड़ को, तो अब हम समझते हैं, पढ़ते हैं इस पोयम को। तो जो amaltas एक ट्री होता है बच्चों, तो ये जो ट्री है इसके जो फ्लावर होते हैं उनका कलर कैसा लगता है, येलो। तो येलो कलर किसका भी होता है, कोई मेटल होता है जिसका कलर भी येलो ही होता है, तो वो है गोल्ड। तो वो ये जो इस ट्री की, अ, फ्लावर है ये गोल्डन कलर के दिखते हैं। तो ये है बच्चों amaltas ट्री स्पीक में, और ये उसके फ्लावर जो किस कलर के हैं, येलो कलर के। और ये फ्रूट है इसका जो ब्राउन कलर की है, ये बारीक बारीक, अ, ये इसका फ्रूट है। तो बच्चों ये हमारे शहरों में भी दिखता है हमें ये ट्री, ये बहुत बड़ा, और इसके जो फ्लावर हैं वो कितने अच्छे लगते हैं दिखने में, येलो कलर के, जिनका क-, जो गोल्ड मेटल की तरह है जिनका कलर, तो गोल्डन कलर के फ्लावर हो गए वो। तो जो पोएट है वो भी इसी ट्री के बारे में डिस्क्राइब कर रही है। तो बच्चों पोएम शुरू करते हैं। Reading section. Read this poem in which poet addresses a tree and expresses her admiration and gratitude for it. तो बच्चों रीडिंग सेक्शन में ये कह रहे हैं कि इस पोयम को हम पढ़ें, रीड करें, और जिसमें कि जो पोएट है वो किसको संबोधित, किसको बता रही है, इसमें किसके बारे में बात कर रही है, ट्री के बारे में, और उसको उसके जो, अ, तारीफ कर रही है खूब, क्यों? क्योंकि वो बहुत ही अच्छा लगता है, उसके जो फ्लावर है वो बहुत अच्छे लगते हैं, और उसको थैंक क्यों, थैंक यू बोल रही है, उसको धन्यवाद कर रही है, शुक्रिया कर, कह रही है। Golden chandeliers under a fierce blue sky, shading me softly from the sun's heat, swinging serene. तो बच्चों जैसे कि जो पोएट है वो थैंक कह रही है इस ट्री को, तो वो इसके बारे में डिस्क्राइब करके कह रही है कि ये जो सुनहरे फूल हैं, ये जो सुनहरे सुनहरे फूल हैं, इनका बंच है जो गुच्छ, गुच्छा है जो, और किसके नीचे, इस नीले स्काई के नीचे। अभी तो बहुत गर्म हो रहा है और इस नीले नीले आसमान के नीचे ये जो ट्री है ये क्या कर रहा है, मुझे उस गर्मी से बचा रहा है। तो बच्चों हमने तो साइंस में पढ़ा है जो ट्री है वो हमें शेड यानी कि छाया भी देते हैं, और हम उनकी छाया के नीचे रेस्ट भी कर सकते हैं और हवा भी लेते हैं, क्योंकि पेड़ों के नीचे छाया में हवा भी चलती है उनके पत्तियों के मूवमेंट से, तो वो हमें, अ, छाया देते हैं। जब बहुत तेज़ गर्मी होती है और हमें छाया की ज़रूरत होती है तो पेड़ हमें छाया भी देते हैं। From the sun's heat swinging serene.
जो तेज गर्मी है सूरज की और ये जो इसके फ्लावर हैं और पत्तियाँ वगैरह हैं, ये क्या कर रही है, हिल रही है और किसी भी तरह की आवाज़ नहीं निकाल रही है। वो मूव तो हो रही हैं पर आवाज़ नहीं सुनाई दे रही है। तो इसमें जो पोएट है वो इसके बारे में ये बता रही है कि ये जो ट्री है ये मुझे अभी क्या दे रहा है, छाया दे रहा है। इस गर्मी से बच रही हूँ मैं, ये इस गर्मी में मुझे इस पेड़ के नीचे छाया मिल रही है। किस पेड़ के नीचे बच्चों? Amaltas. In the burning wind your movement a dance, soothing weary eyes, making me forget the scorching air, the sandpaper dust on my cheek. तो इसमें पोएट कह रही हैं कि ये जो बर्निंग विंड है, यानी कि जब गर्मी होती है तो हमें गर्म ही हवा मिलती है, ठंडी हवा तो मिलेगी नहीं बच्चों, क्योंकि बहुत गर्म होता है। तो आ, तुम्हारा जो मूवमेंट है, यानी कि वो जो ट्री की फ्लावर हैं, वो पत्तियां हैं, वो ऐसे मूवमेंट कर रहा है, सूदिंग वियरी आइज, मेरी आंखों को बहुत ही अच्छा लग रहा है, मुझे मज़ा आ रहा है देखने में। Making me forget the scorching air, और मैं ये सब भूल जा रही हूँ उसको देखकर कि बहुत गर्म हवा है। मैं उस पेड़ को देखकर वो जो मूवमेंट कर रही हूँ, उसकी पत्तियाँ, फूल वगैरह, तो उसको देखकर वो मेरी आंखों को बहुत ही अच्छा लग रहा है और मैं इतनी तेज़ ये जो गर्म हवा है इसको भूल ही गई देखते देखते। The sand paper dust on my cheek, और जो धूल है जो मेरे गालों में चिपकी हुई है उसको भी मैं भूल गई हूँ इस ट्री को देख के। ये जो ट्री मूवमेंट कर रहा है इस ट्री को देखकर मैं वो भी भूल गई हूँ। तो बच्चों आपके पास यहाँ पे कुछ वर्ड दिए गए हैं, तो वो मैंने Hindi में भी लिखे हैं उनका मीनिंग, जैसे कि वियरी थका हुआ, तो उसकी जो थकी हुई आने थकी हुई आईज़ हैं, आंखें हैं इतनी गर्मी में, तो वो उनको राहत कैसे मिल रही है उस पेड़ को देखकर, जब उसकी पत्तियां हिल रही हैं, मूवमेंट कर रहा है पेड़, उसके फ्लावर्स कितने अच्छे दिख रहे हैं उसे पोएट को। The scorching air, और जो बहुत गर्म हवा है उसके बारे में यहाँ पे बात की है जो पोएट ने। The sand paper dust on my cheek, उसके जो गालों में वो जो धूल चिपकी हुई है, वो धूल से बिल्कुल तो उसके गालों में चिपकी हुई है, उसको इरिटेटिंग भी लग रही हो, पर वो सब उस पेड़ को देखकर सब भूल जा रही है, उसको वो पेड़ इतना अच्छा लग रहा है। It is almost worth the summer's heat to see you bloom so gloriously and walk on tiptoe beneath your shade like a princess under a canopy of a golden lace. तो यहाँ पे जो पोएट है वो बता रही है कि ये तो बहुत ही अच्छा है मेरे लिए कि इस, इस तेज गर्मी में, इस चुभती गर्मी में मैं तुम्हें ऐसा देख रही हूँ लहराते हुए, इतना सुंदर लग रहे हो तुम, क्योंकि गर्मी में तो हमारी हालत ख़राब हो जाती है और उसको इतनी ग, इस गर्मी में उसको उस पेड़ को देखकर बहुत ही अच्छा लग रहा है। And walk on tiptoe, और वो बता रही है कि मैं जैसे बच्चों मैंने इस पिक्चर में बताया गया तो ये होता है टिपटो, ऐसे चलना, यानी कि जो हमारी पैरों की जो अंगूठा, ये जो अंगुलियाँ होती हैं हम उसके बल चलते हैं और वो जो हील्स है उसको हम अपवर्ड कर देते हैं, तो ये होता है, इसको बोलते हैं हम टिपटो। तो वो ऐसे चल रही है उस पेड़ की जो छाया है उसके नीचे ऐसे चल रही है जैसे कि कोई प्रिंसेस चलती है, और वो जो पेड़ है वो ऐसा लग रहा है जैसे कि उन्होंने उसके ऊपर एक कवर बना दिया। कवर यानी कि उसको उस गर्मी से बचाने के लिए, जैसे कि हम अम्ब्रेला लेते हैं ताकि हमें या तो हम बारिश से बचें या तेज़ धूप से बचें, तो वो ऐसा ही वो जो पेड़ है वो अम्ब्रेला की तरह काम कर रहा है उसको ढकने का, जिससे कि उसको गर्मी नहीं लग रही है। तो यहाँ पे यही कहा गया है कि जो उस amaltas ट्री के जो फ्लावर हैं वो ऐसे दिख रहे हैं जैसे कोई गोल्डन लेस होती है, जैसे हमारे कपड़ों में भी लगी रहती है, हमारे फैंसी ड्रेस वगैरह होती हैं तो कितने अच्छे लगते हैं, वो शाइनिंग लेस होती है जो उनमें लगी हुई किनारे से। तो वैसे ही ये जो फ्लावर है ये वैसे ही शाइन कर रहे हैं और ये किस कलर के दिख रहे हैं, गोल्डन कलर के। तो इस तरीके से जो पोएट है वो तारीफ़ कर रही है उस पेड़ की और thank कह रही है क्योंकि इतनी गर्मी हो रही है, मैं इसके नीचे छाया में आराम से खड़ी रह पा रही हूँ या आराम कर पा रही हूँ। और वो जो फ्लावर है, वो जो ट्री का मूवमेंट है, उसको देखकर उसको बहुत ही अच्छा लग रहा है और वो जो गर्मी है वो सब कुछ भूल जा रही है और एंजॉय कर रही है। जैसे कि प्रिंसेस है वो अपने पैरों को जैसे ये टिपटो टिपटो स्टाइल में घूम रही है इधर उधर और भूल जा रही है जो भी वो गर्मी वगैरह या जो भी वो परेशान है। तो बच्चों यहाँ पे आपके जो पैराग्राफ में ये वर्ड जो दिए गए हैं उनका मीनिंग बताती हूँ आपको। ग्लोरियसली जो सुंदर, बहुत ही सुंदर लग रहे हैं वो जो फूल हैं येलो कलर के। और कैनोपी बच्चों ये जो कतार है बिल्कुल ऐसे पेड़ों की लाइन है, तो इसमें ये क्या है, उसके नीचे जो पोएट है वो क्या कर रही है, उसको बहुत ही अच्छा एंजॉय कर रही है और वो अम्ब्रेला की तरह वर्क कर रहा है। जो पेड़ है, जो पेड़ है वो अम्ब्रेला की तरह वर्क कर रहा है और उसको छाया भी दे रहा है और उसके नीचे वो प्रिंसेस की तरह घूम रही है। तो बच्चों अब हम इसके बारे में पढ़ लेते हैं, पोएट के बारे में थोड़ा। दीपा अग्रवाल पोएट जिसने ये पोएम कंपोज की है, तो वो बॉर्न हुई यानी कि उनका जन्म हुआ 1947 को अल्मोड़ा ज़िले में, उत्तराखंड के अल्मोड़ा ज़िले में। She has written many mystery and adventure novels. वो बहुत ही ज़्यादा जो जिसमें वो रहता है, फैक्ट रहते हैं, जिसमें रहस्य रहता है कुछ, और एडवेंचर यानी कि नई नई साहसिक साहसी जो नोवेल रहती हैं जिसमें हम बहुत अच्छे काम करते हैं, तो वो वाली नोवेल लिखी है। और भूतों की स्टोरी भी लिखी है उन्होंने, पोएम भी लिखी है बच्चों के लिए और बड़ों के लिए भी। और वो कहाँ रहती है, she lives and works in New Delhi में रहती हैं। तो ये उत्तराखंड में बॉर्न हुई है और रहती न्यू दिल्ली में है। तो बच्चों ये पोएम amaltas के बारे में थी जो हमारे शहरों में भी देखा जाता है और जिसके येलो कलर के फ्लावर होते हैं। अगर आपको ये जो पोएम है मैंने जो समझाई तो आपको जो भी अच्छा लगा हो ये जो मैंने बताया आपको जिस वे में, तो मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। Thanks for watching my videos और आगे मैं आपके लिए वीडियोस लाती रहूँगी। Thank you.